नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब आइए हम एक संख्यात्मक प्रश्न हल कर लें जो कि गुरुत्वीय त्वरण जी पर आधारित है। प्रश्न कुछ इस प्रकार से है, यदि चंद्रमा का द्रव्यमान m बराबर सात दशमलव तीन छह गुना दस की घात बाईस किलोग्राम है, चंद्रमा की त्रिज्या इतनी है और स्थिरांक इतना है, तो चंद्रमा का त्वरण का मान ज्ञात कीजिए। यानी कि जी मून यहाँ पे हमसे पूछा गया है और जी मून और जी अर्थ का अनुपात भी परिकलित कीजिए। तो देखिए प्रश्न काफी अच्छा है, यहाँ पे हमें कुछ बातें सोच करके इस प्रश्न को हल करना होगा। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में पृथ्वी का जो गुरुत्वीय त्वरण है उसको परिकलित करने के जो चरण बताए, बिल्कुल उसी प्रकार से आप इसे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे अंतर थोड़ा इस प्रकार से होगा कि अब हम यहाँ पे जो तल लेंगे वो चंद्रमा की ले लेंगे। तो ये मैंने क्या ले लिया, चंद्रमा ले लिया। आइए एक बार यहाँ पे मैं लिख देती हूँ कि ये है चंद्रमा और ये कोई और एक दूसरा पिंड है जिसका द्रव्यमान कैपिटल एम है। अब चंद्रमा का जो भी गुरुत्वाकर्षण होगा उसके कारण ये जो पिंड है ये नीचे की ओर आएगा और इसका नीचे आते समय जो त्वरण है वो प्रश्न के अनुसार जी मून होगा। तो हम क्या देखते हैं कि जो बल इस पे लग रहा है, या फिर मैं कहूं कि जिस बाहरी बल की वजह से ये एम द्रव्यमान का पिंड जी मून वाले त्वरण से नीचे की ओर आ रहा है, उसका मान इतना हो जाएगा। और साथ ही ये जो बल है वो चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण की वजह से है। तो चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण की वजह से इस एम द्रव्यमान वाले पिंड के ऊपर जो बल लगेगा उसका मान होगा जी साथ में एम और साथ में चंद्रमा का द्रव्यमान, जो कि हमें प्रश्न में m से निरूपित करके दिया गया है। और चूँकि हम चंद्रमा की बात कर रहे हैं जो कि बहुत ज्यादा बड़ा है और उसकी सतह के समीप या उसकी सतह पर ही कोई एक ये पिंड है, इसलिए इसकी और चंद्रमा के बीच की दूरी, या फिर मैं कहूँ इसकी और चंद्रमा के केंद्र के बीच की दूरी, हम चंद्रमा की त्रिज्या के बराबर ही ले लेंगे। तो इन दोनों बातों से हम क्या कह सकते हैं कि जो इसका द्रव्यमान है और जो चंद्रमा की सतह का त्वरण है, इन दोनों का गुणनफल चंद्रमा द्वारा लगाए गए गुरुत्वाकर्षण बल के बराबर होगा। अब अगर हम यहाँ पे दोनों तरफ m से भाग दे दें तो ये और ये कट गया। तो इससे हमें क्या पता चला कि आप किसी भी द्रव्यमान के अगर पिंड को लेकर के ये परिकलना करेंगे तो उत्तर में अंतर नहीं आएगा, क्योंकि दोनों ही तरफ से ये कैंसिल हो गया। यानी कि अगर मैं चंद्रमा के त्वरण की बात करूँ तो वो हो जाएगा चंद्रमा पर स्थिरांक, और क्योंकि आप जानते हैं कि ये एक सार्वत्रिक स्थिरांक है, यानी इसका मान कहीं पर भी नहीं बदलता। साथ में चंद्रमा का द्रव्यमान जो कि हमें प्रश्न में बिल्कुल सही से दिया गया है, और यहाँ पर आप अगर इसको देखें तो त्रिज्या भी दे दी गई है जो कि है एक दशमलव सात पांच गुना दस की घात छह और इसका वर्ग। तो जब आप इसे हल करेंगे तो आपको कितना उत्तर मिलेगा, एक दशमलव छह तीन, और क्योंकि ये भी त्वरण है तो इसकी भी मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर ही होगी। तो इस प्रकार से हमने प्रश्न का जो पहला भाग था जिसमें हमें चंद्रमा का त्वरण ज्ञात करना था वो हल कर लिया। इसके बाद अगर आप देखें तो प्रश्न में एक और भाग दिया गया है जिसमें हमसे कहा गया है कि चंद्रमा के त्वरण और पृथ्वी के त्वरण का अनुपात ज्ञात कीजिए। आइए इस प्रश्न को जरा देखते हैं। देखिए, एक तो बहुत सरल सा तरीका है कि चंद्रमा का त्वरण और पृथ्वी के त्वरण का आपने मान निकाला हुआ है और आप इसका अनुपात ले लीजिए। मगर अगर हम इसको एक चरण ऊपर से हल करने का प्रयास करें, मतलब कि जैसे आपने अगर चंद्रमा के त्वरण की बात करी तो आपके पास जो यहाँ पे पद आए वो क्या-क्या थे, वो था जी, साथ में चंद्रमा का द्रव्यमान बटे चंद्रमा का जो त्रिज्या है उसका वर्ग। और अगर मैं यहाँ पे पृथ्वी के त्वरण की बात करूँ तो फिर से ये आ जाएगा, यहाँ पे आएगा पृथ्वी का द्रव्यमान, यहाँ पे आ जाएगा पृथ्वी की त्रिज्या का वर्ग। तो ये और ये तो देखिए कैंसिल हो गए। और इस प्रकार आप देखेंगे कि चंद्रमा का द्रव्यमान बटे पृथ्वी का द्रव्यमान और पृथ्वी की त्रिज्या बटा चंद्रमा की द्रव्य का, त्रिज्या का वर्ग। तो अगर आप इन दोनों का मान निकाल लें तो आप ये अनुपात बिल्कुल सटीक तरीके से निकाल सकते हैं। तो अगर मैं आपको बताऊँ तो चंद्रमा का जो द्रव्यमान है वो कितना है? वो है सात दशमलव तीन छह गुना दस की घात बाईस। और अगर मैं पृथ्वी के द्रव्यमान की बात करूँ तो वो है छह गुना दस की घात चौबीस। इसी प्रकार से अगर मैं पृथ्वी की त्रिज्या की बात करूँ तो वो है छह दशमलव चार गुना दस की घात छह। और चंद्रमा की त्रिज्या की बात करूँ तो वो है एक दशमलव सात पाँच गुना दस की घात छह और इसका हमें वर्ग लेना है। तो देखिए दस की घातें तो यहाँ से चली गई और यहाँ से दस की घात हटके सौ आ जाएगा। तो जब आप यहाँ पे हल करेंगे तो आपको मिलेगा सात दशमलव तीन छः बटा छः सौ गुना छः दशमलव चार गुना छः दशमलव चार बटा एक दशमलव सात पाँच। और जब आप इसको पूरे को हल करेंगे तो आपको ये मिलेगा लगभग लगभग बराबर एक बटा छः के। तो यहाँ से हमें क्या बात हासिल हुई कि जो पृथ्वी का त्वरण है वो चंद्रमा के त्वरण का छह गुना है, या फिर हम कह सकते हैं कि जो चंद्रमा का त्वरण है वो पृथ्वी के त्वरण का एक छठा हिस्सा है। मतलब अगर आप पृथ्वी के त्वरण को छह बराबर हिस्सों में बांट दें तो जो मान मिलेगा एक हिस्से का वो चंद्रमा के त्वरण के बराबर है। इसी पे आधारित कुछ और प्रश्न भी आपको मिल सकते हैं। जो संकलन है वो यही है, मगर इस पे बहु विकल्पीय प्रश्न हो सकते हैं, फिर रिक्त स्थानों की पूर्ति पे आधारित प्रश्न हो सकते हैं। मगर कहने का तात्पर्य ये है कि ये पूरा संकलन जो है वो बहुत ही ज्यादा जरूरी है।